अध्याय एक, श्लोक चालीस, भगवत गीता। अधर्माभिभवात् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः, स्त्रीषु दृष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णशंकरः। अनुवाद। हे श्री कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती हैं और हे वार्ष्णेय, स्त्रियों के दूषित हो जाने पर वर्ण संकर उत्पन्न होते हैं। मनुस्मृति के अनुसार यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमयन्ते तत्र देवता, यत्रास्तु न पूज्यते सर्वास्तत्र फलाः क्रिया। अर्थात जहाँ स्त्रियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं और जहाँ उनकी पूजा नहीं होती है वहीं सभी कार्य निष्फल हो जाते हैं। अर्जुन का कहना था कि जब कुल धर्म नष्ट हो जाएगा तो कुल की स्त्रियां भी अधर्मी हो जाएंगी और वंशंकर संतानों को जन्म देंगी। वैदिक काल में समाज के लोगों को उनके व्यवसाय के अनुसार चार वर्णों में विभाजित किया गया था। शूद्र, कारीगर और श्रमिक, वैश्य, किसान, व्यापारी और व्यवसायी, क्षत्रिय, योद्धा, रक्षक और प्रशासक, ब्राह्मण, पुजारी, शिक्षक और बुद्धिजीव। तब तक एक ब्राह्मण का बेटा अपने व्यवसाय के कारण क्षत्रिय हो सकता था और उसकी माता अपने व्यवसाय के कारण एक वैश्य हो सकती थी। परंतु समय बीतने के साथ वर्ण व्यवस्था कठोर होती चली गई और व्यवसाय की जगह जन्म से तय होने लगी। वर्ण संकर का अर्थ होता है वे संतानें जो दो विभिन्न वर्णों के माता-पिता द्वारा उत्पन्न होती हैं। अगर आपको मेरी इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the mystic demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा।